हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल Collection Tag में। और आज हम बात करेंगे इंडिया की दो सबसे बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें साउथ के सुपरस्टार प्रभास की फिल्म बाहुबली 2 और बॉलीवुड के सुपरस्टार Salman Khan की फिल्म राधे शामिल है। और आपको बताएंगे इन दोनों फिल्मों का पांच दिनों का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी अपने पांच दिनों में बॉक्स ऑफिस पर बाजी और कौन सा सुपरस्टार पड़ा दूसरे सुपरस्टार पर भारी। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रभास की फिल्म बाहुबली 2 के बारे में। आपको बता दें बाहुबली 2 फिल्म में आपको प्रभास के साथ कई मल्टी स्टार कास्ट नजर आए थे। वहीं इस फिल्म का बजट था 350 करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को भी पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया। और साउथ की सबसे बड़ी फिल्म होने की वजह से इस फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर 121 करोड़ रुपए की धमाकेदार ओपनिंग की, जिस वजह से यह फिल्म प्रभास के करियर के साथ साथ इंडिया की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म बन गई। लेकिन फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में काफी ज्यादा ड्रॉप देखा गया और फिल्म ने अपने दूसरे दिन बॉक्स ऑफिस पर सिर्फ नब्बे करोड़ रुपए कमाए, जिस वजह से माना जा रहा था फिल्म का तीसरे दिन का कलेक्शन काफी कम रहेगा। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से फिल्म का कलेक्शन थोड़ा सा बढ़ा और फिल्म ने अपने तीसरे दिन बॉक्स ऑफिस पर तिरानवे करोड़ रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। इसी के साथ फिल्म ने अपने चौथे दिन मंडे को भी बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी और लगभग अस्सी करोड़ रुपए का जबरदस्त कलेक्शन किया। लेकिन अगर फिल्म के पांचवें दिन के कलेक्शन की बात करें तो प्रभास की फिल्म बाहुबली 2 के पांचवें दिन के कलेक्शन में लगभग बीस से तीस परसेंट की ड्रॉप देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने पांचवें दिन सिर्फ उनसाठ करोड़ रुपए का कलेक्शन किया, जिस वजह से प्रभास की फिल्म बाहुबली 2 का पांच दिनों का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन चार सौ तिरालीस करोड़ रुपए के आसपास रहा। लेकिन अगर इस फिल्म से बॉलीवुड के सुपरस्टार Salman Khan की फिल्म राधे को कंपेयर करें तो राधे फिल्म में आपको Salman Khan के साथ रणदीप हुड्डा, जैकी श्रॉफ और दिशा पटनी लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं इस फिल्म का बजट था एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए। इसी के साथ राधे फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स से मिक्स रिव्यू मिला, लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने की वजह से राधे फिल्म ने अपने पहले दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए एक सौ चार करोड़ रुपए की धमाकेदार ओपनिंग की। इसी के साथ फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में भी काफी अच्छी ग्रोथ देखी गई। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर एक सौ इक्कीस करोड़ रुपए कमाए, जिस वजह से माना जा रहा था फिल्म अपने तीसरे दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन के कलेक्शन में लगभग चालीस परसेंट से ज्यादा का ड्रॉप देखा गया, जिस वजह से फिल्म ने अपने तीसरे दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर सिर्फ इकहत्तर करोड़ रुपए की कमाई की। इसी के साथ फिल्म ने अपने चौथे दिन भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर काफी अच्छी पकड़ बनाई रखी और फिल्म ने अपने चौथे दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए पैंसठ करोड़ रुपए का जबरदस्त कलेक्शन किया। लेकिन अगर फिल्म के पांचवें दिन के यानी आज के ओटीटी कलेक्शन की बात करें तो रिपोर्ट्स के मुताबिक Salman Khan की फिल्म राधे अपने पांचवें दिन यानी आज तिरपन करोड़ रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे राधे फिल्म का पांच दिनों का टोटल ओटीटी कलेक्शन तीन सौ अट्ठासी करोड़ रुपए हो जाएगा। तो दोस्तों आज के ओटीटी कलेक्शन और पांच दिनों के टोटल कलेक्शन के मामले में प्रभास की फिल्म बाहुबली 2 मार लेगी बाजी, जिस वजह से प्रभास बन जाएंगे इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार और दूसरे नंबर पर रहेगी Salman Khan की फिल्म राधे। लेकिन अगर आपने इन दोनों फिल्मों को देखा है तो आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़े फ्लॉप, प्रभास की फिल्म बाहुबली 2 को या Salman Khan की फिल्म राधे को? आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं और हमारी वीडियो पसंद आए हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और जाते जाते आपके और हमारे चैनल Collection Tag को अभी सब्सक्राइब का बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट बॉलीवुड के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले।